नमस्कार, मैं वरेण्यम आयुर्वेदा फरीदाबाद से डॉक्टर रश्मि सुधा। आज माइग्रेन, जिसको अर्धावभेदक या आधे सिर का दर्द कहा जाता है, इसके बारे में बात करेंगे। ये एक बहुत लोगों में बहुत कॉमनली ये होने वाली व्याधि है और इसमें इतना तेज सिर दर्द होता है कि पर्सन कभी-कभी आत्महत्या करने की सोचने लगता है। ये सिर दर्द के अलावा इसमें इनसेंसिटिविटी ऑफ लाइट, तेज प्रकाश या तेज साउंड्स से चिढ़ मचना, इस तरह के भी सिम्टम होते हैं। नोज़िया, वॉमिटिंग भी इसमें इंक्लूड होता है। वॉमिटिंग से अक्सर ये थोड़ा इसके सिम्टम रिलीफ होते हैं और यही इसका कार्डिनल सिम्टम है। इसके सिम्टम चार से बहत्तर घंटे तक रहते हैं। जो माइग्रेन है या आधा सीसी का दर्द जो है, ये न्यूरोवैस्कुलर डिसऑर्डर है। इसका मतलब है कि जो नर्व्स होती हैं इसमें ब्लड सप्लाई की किसी भी वजह से कमी होना, उसकी वजह से सिर दर्द होना या बाकी सारे सिम्टम्स स्टार्ट हो जाते हैं। जो इसके ट्रिगर फैक्टर हैं जिन पे कंट्रोल करके हम इसके ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं या इसकी जो इंटेंसिटी है इसको कम किया जा सकता है। तो जाने पहले इसके ट्रिगर फैक्टर के बारे में। जो सबसे पहला ट्रिगर फैक्टर है वो है इमोशनल। तो इमोशनल ट्रिगर फैक्टर में स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, इसकी जो भी कारण हैं इनको दूर करने की कोशिश करेंगे या योगा और मेडिटेशन से इसको कम करने की कोशिश करेंगे, अपनी स्ट्रेस हैंडलिंग कैपेसिटी को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। जो दूसरा ट्रिगर फैक्टर है वो है फिज़िकल। तो इसमें जो हमारा बॉडी पोस्चर है, अगर हम गलत तरीके से बैठते या सोते हैं तो नर्व्स कंप्रेस होती है, तो नर्व कंप्रेशन से भी ब्लड सप्लाई या सिर दर्द होने की संभावना बन जाती है। तो वो बॉडी पोस्चर का भी ध्यान रखेंगे, प्रॉपर स्लीप लेंगे। अगर नींद की कमी की वजह से सिर दर्द हो रहा है तो नींद की कमी को दूर करने की कोशिश करेंगे। और जो थर्ड जो ट्रिगर फैक्टर है वो है इन्वायरमेंटल। अगर हम किसी ऐसे इन्वायरमेंट में हैं जहाँ बहुत तेज़ एसी चल रहा है या बहुत लाइट है तो उसकी वजह से भी ये ट्रिगर कर सकता है, ये बढ़ सकता है। तो उस तरह के इन्वायरमेंट से दूरी बना के रखने में ही समझदारी है। जो एक और ट्रिगर फैक्टर है वो है मेडिसिनल। ये मेडिसिनल के साइड इफ़ेक्ट की वजह से भी होता होता है। जैसे कई लोग स्लीपिंग पिल्स का उपयोग बहुतायत में करते हैं या कई लोग पेन किलर का उपयोग भी बहुत, थोड़ा सा भी दर्द हुआ और एक पैरासीटामोल या एस्पिरिन ले लिया, तो इन लोगों को भी बहुत ज़्यादा सिर दर्द होने के चांसेस होते हैं। तो इन सब जो अब्यूज़ है, मेडिसिनल अब्यूज़ इसको कहा जाता है, इसको भी अवॉइड किया जा सकता है।
इसके अलावा कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का जो बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं, या एचआरटी थेरेपी जो हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी होती है, जो अक्सर प्री मेनोपॉजल सिंड्रोम को या मेनोपॉजल सिंड्रोम को दूर करने में दी जाती है, उसके साइड इफ़ेक्ट में भी माइग्रेन के माइग्रेन हो सकता है, तो उसका भी विशेष ध्यान रखना होता है। आयुर्वेदा में जो इसकी ट्रीटमेंट बताई गई है वो इन ट्रिगर फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए बताई गई है। तो सबसे पहले निदान परिवर्जन ऐसा बताया गया है कि जो भी कारण से हो रहा है माइग्रेन, सबसे पहले उनका उनको अवॉइड करें, तभी जो ट्रीटमेंट है वो पूरी तरह से सफल होगी। तो जो भी ट्रिगर फैक्टर हैं उनको अवॉइड करने के बाद जो इंस्टेंट पेन रिलीवर और जो देर से धीरे धीरे ब्लड सप्लाई इम्प्रूव करे, इस तरह की चिकित्सा दी जाती है। तो कई ऐसे हर्ब्स हैं जैसे गोदंती है या स्वर्ण सूतशेखर देते हैं या लघु सूतशेखर देते हैं, इस तरह की दवाइयाँ भी हम लोग उपयोग करते हैं। इसके अलावा पंचकर्मा में बस्ती चिकित्सा, जो एनिमा थेरेपी, एक तरह की एनिमा थेरेपी होती है जो वात को कम करती है। इसके अलावा विरेचन थेरेपी जो पित्त को कम करती है। नस्यम जो nasal oil therapy, oil pulling therapy के नाम से इसको जाना जाता है, because ये सिर पे सीधे काम करती है, नासा ही शिरसो द्वारम ऐसा कहा गया है। तो नाक से जो भी दवाई दी जाती है वो डायरेक्ट ब्रेन पे काम करती है या सिर के संबंधित जितनी भी प्रॉब्लम होती है उन सब पे काम करती है। तो ऑयल पुलिंग, अलग-अलग ऑयल होते हैं, षडबिंदु ऑयल होता है, अनु तेल होता है, तो कई सारे तरह के ऑयल होते हैं, उनका हम उपयोग करते हैं। इसके अलावा रक्त मोक्षण जो अक्सर हम लीच थेरेपी का उपयोग करते हैं, ये इंस्टेंट पेन रिलीवर भी है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, असहनीय पीड़ा है, तो उसमें हम लीच थेरेपी उसी वक्त करते हैं, इससे इंस्टेंट पेन रिलीफ हो जाता है, पर्सन को बहुत आराम मिलता है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए, खासकर डाइटरी फैक्टर को ध्यान में रखते हुए, लाइफस्टाइल फैक्टर को ध्यान में रखते हुए आप माइग्रेन से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। डाइटरी फैक्टर में वो सभी आहार जो वात और पित्त को बढ़ाते हैं, वात को बढ़ाने वाले जितने भी आहार हैं जैसे चना, राजमा, मटर, दही खाना, रात में जो दही खाते हैं that is channel blocking, तो इस तरह के आहार का अवॉइड करें। पित्त जितने भी स्पाइसेस फूड हैं या जो बहुत हाई सॉल्टेड फूड हैं या सार फ्रूट्स हैं, ये पित्त को बढ़ाते हैं, तो इन फूड्स को अवॉइड करेंगे और माइग्रेन से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। इससे इंटेंसिटी में भी कमी आएगी और अगर आप पंचकर्मा लेते हैं तो इससे पूरी तरह से छुटकारा मिल जाता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आयुर्वेद से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। धन्यवाद।